हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक मिनी grinder का, hammer machine का और drill machine का। हम आज इन तीनों चीज़ें के चीज़ों के बारे में समझेंगे, इन तीनों का रिव्यू करेंगे और समझेंगे कि आपके लिए कौन सा सही रहेगा, कौन से किट की आपकी ज़रूरत है। और दोस्तों इन सब का जो है अनबॉक्सिंग का वीडियो जल्द ही इस चैनल पे अपलोड हो जाएगा, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। चलिए बिना देर के शुरू करते हैं वीडियो को। मेरा नाम अमरीश तिवारी और आप देख रहे हैं यूनीक Technical. स्वागत है आपका हमारी आज की इस वीडियो में। चलिए हम सबसे पहले ओपन कर लेते हैं अपने मिनी grinder को। यहाँ देखिए लिखा हुआ professional six W G W S six hundred mini grinder या मिनी Cutter. यहाँ पे सिक्स हंड्रेड का मतलब है छह सौ वाट का जो है चार इंच का मिनी grinder है। अभी हम देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देख लीजिए जी डब्ल्यू एस सिक्स हंड्रेड दो सौ बीस से दो सौ तीस वोल्ट। यहाँ इसका कुछ मॉडल नंबर लिखा हुआ, चलिए इसको ओपन कर लेते हैं, इसका रिव्यू करते हैं, हम देखते हैं। ये दोस्तों bosch कंपनी का मिनी grinder है, ये काफी अच्छा होता है। ये देखिए ये चार इंच की इसमें प्लेट आप लगा सकते हैं। जब हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे तो इसके सारे साथ कई सारी प्लेट्स आपको दिखाएंगे जो इसमें यूज हो सकती हो सकती हैं। इसके लिए जरूरी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाइए ताकि इन सब के अनबॉक्सिंग का वीडियो आए तो आपको मिल जाए। यहाँ पे आप वीडियो को पॉज करके इसके कुछ स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं। जी डब्ल्यू एस सिक्स हंड्रेड ये जो है छह सौ सत्तर वाट का आपका जो है, है bosch कंपनी का मिनी grinder है, छह सौ सत्तर वाट का। देखिए दोस्तों यहाँ लिखा हो मेड इन इंडिया 2019। हमने इसे सर हमने इसे जो है साल भर पहले मंगाया था, साल डेढ़ साल से हम इसे यूज कर रहे हैं, लेकिन इसमें अभी तक कोई दिक्कत नहीं है। एक bosch कंपनी का है तो अच्छा ही होता है, bosch कंपनी का अच्छा होता है। ये देखिए इस, इसके साथ आपको हैंडल मिल जाता है, इसको आप इसमें कस सकते हैं और इस दोनों तरफ से कस सकते हैं। इसके साथ इसमें एक रिंच मिल जाती है जिसकी मदद से हम इसको ओपन कर सकते हैं। ओपन करके जो है इसमें आप इस प्लेट्स को चेंज भी कर सकते हैं। जब हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें बताएंगे। एक ही वीडियो में सारी चीज़ें बताएं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती हैं, इसलिए इन तीनों का हम अनबॉक्सिंग भी चैनल पे जल्दी अपलोड कर देंगे। और अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका Best Buy link दिया हुआ है, आप वहां से जाके खरीद सकते हैं।
इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, ये bosch कंपनी का फोर इंच का, अगर आपको इससे बड़े की ज़रूरत है तो आप बड़ा लें, लेकिन अगर आपको एक घर में कोई भी काम हो, इससे आप लोहा कट काट सकते हैं, टाइल्स काट सकते हैं, एक बहुत ही अच्छे से काम करता है। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अगर ये लें तो इसी कंपनी का लें, आपको सत्रह सौ से दो हज़ार के बीच में मिल जाएगा। मैं एक फिक्स रेट इस नाते नहीं बताता हूँ कि, कि रेट जो है फ्लक्चुएट करते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं। ऑफर पीरियड में लेंगे तो आपको कुछ सस्ता ही मिल जाएगा, ऑन ऑफर पीरियड में लेंगे तो आपको जो है थोड़ा महंगा भी मिल जाएगा, लेकिन ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो आइए हम चलते हैं अपने दूसरे किट की तरफ। ये देखिए, ये हमारा hammer. चलिए सबसे पहले हम इसके कुछ स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। चेस्टॉन कंपनी का Drill machine है, hammer rotatory hammer drill machine है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है रोटेटरी hammer Drill machine है। इसमें 20 एम एम की बिट लग सकती है। ये 500 वाट का मशीन है, 850 आरपीएम है इसका। इस वाले के हम कुछ और स्पेसिफिकेशन यहाँ पे बता देते हैं। ये ग्यारह हजार आरपीएम का है, इसको भी वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं सारी चीजें। अगर आप खरीदने, अगर आप इसे बेचने के लिए भी लेना चाहते हैं तो ये सारी चीज़ें ले सकते हैं, बहुत ही काम की हैं और काफ़ी अच्छे रेट में आपको बिक भी जाएंगी। हमने इसे पर्सनल यूज के लिए लिया है। आप अगर कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं, कोई भी चीज़ बनाते हैं, आपके घर में कोई भी चीज़ काटना है, कोई चीज़ drill करके लगानी है, मेरा मानना है कि सबके पास ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, जिसको भी ये चीज़ें करनी आती हैं। तो आइए इसको हम ओपन करके देख लेते हैं। काफ़ी हैवी मशीन है ये, इससे कोई भी दिक्कत नहीं आती। बस इसमें एक दिक्कत है, इसको केवल क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही रोटेट होता है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट नहीं होता है। इससे आप drill कर सकते हैं, इसे खोलने, स्क्रू वगैरह खोलने के काम में नहीं आता है। यहाँ से देखिए यहाँ पे एक घुमाने के लिए दिया हुआ है, इसको सेट कर सकते हैं। मैक्सिमम है यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे कर देंगे तो ये मैक्सिमम हैमरिंग हो जाएगी। हैमरिंग मतलब ये चलता भी रहता है और इसका जो है नॉब जो है आगे पीछे भी होता रहता है। इसमें हम बीट्स भी लगाना बताएंगे, जब इसका अनबॉक्सिंग करेंगे तो इसमें बीट लगाना भी हम बताएंगे। और यहाँ पे देखिए इसको जो है हम इस यहाँ से लॉक कर सकते हैं, यहाँ पे स्पीड को फुल करके यहाँ पे लॉक कर सकते हैं हम। कुछ इससे भी अच्छे हैं जिनमें ये सारे कुछ नए फीचर हैं जो इसको रोटेट कर पाते हैं क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज स्क्रू वगैरह खोलने के लिए। उसका भी जो है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, इसका भी डाल दूंगा। आप अगर परचेज करना चाहें तो इसको आप, ये बहुत अच्छा मशीन है, मैंने यूज किया है इसलिए मैं बोल रहा हूँ।
आप वहाँ से जाके इसे परचेज कर सकते हैं। ये आप देख रहे होंगे इसके वायर पे थोड़ा टेप लगा हुआ है, वायर तो सबके ख़राब होते हैं, ये भी साल भर हो गया तो जो है वायर जो है इसके ख़राब हो जाते हैं। इसके साथ आपको कुछ बिट्स मिल जाती हैं, यहाँ पे तीन बिट मिल जाते हैं आपको, आप देख सकते हैं। ये पतला वाला, लंबा वाला, इस पे लिखा होगा कितने जो है, ये नौ नंबर का बीट है, नौ नंबर, ये छः नंबर का बीट है आपका, नौ छः एक ही दिखता है ना। ये देखिए ये आपका आठ नंबर का बीट है, ये काफ़ी मोटा बीट होता है। आपको अगर गुल्ली वगैरह लगाने हैं तो आपको यही बीट काम आएगा, छः नंबर वाला। ये देखिए ये आपका दस नंबर का बीट है। तो इसके साथ तीन बीट मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छे बीट मिलते हैं इसके साथ। मैंने बीट की क्वालिटी देखकर ही इसको परचेज किया है। ये देखिए आपको एक एडजस्ट करने का जो है कि आपको कितना drill करना है, यहाँ इसको अंदर इसमें इंसर्ट करा देते हैं, आपको यहाँ से एडजस्ट कर पाएंगे कि आपको कितना drill करना है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करते रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि पैसा थोड़ी लगता है। पैसा तो आप जब इसको लेंगे, खरीदेंगे, आपके यूज का है तो आप जरूर खरीदिए। अगर आपको इन सारे काम में इंटरेस्ट है और आप ये सारे काम करते हैं तो आप इसे परचेज जरूर कर सकते हैं। प्रोजेक्ट वगैरह कुछ भी बनाते हैं, घर में कोई भी चीज़ टांगना हो, लट, लटकाना हो तो हमें इन सारी चीज़ों की बहुत ज़रूरत पड़ती है। वायरिंग वगैरह में इसका ज़रूरत पड़ता है। तो चलिए आ जाते हैं हम अपने नेक्स्ट Drill machine पे। अभी आपने देखा hammer machine, अब हम बात करेंगे Drill machine की। इससे मैंने कुछ हैमरिंग का काम भी किया है, मतलब दीवार में छेद वगैरह करना भी किया है, लेकिन उसके लिए है नहीं। ibell ibell कंपनी का नाम ने आप लोगों ने सुना ही होगा। ये देखिए ibell कंपनी का ये आपको मिल जाएगा तीन हजार अट्ठाईस सौ से तीन हजार के बीच में। और एक काफ़ी परफेक्ट Drill machine है। इसमें आपको बहुत सारे टूल किट्स मिल जाते हैं। अगर आपके पास कुछ भी ना हो, कोई भी टूल किट ना हो, तो आप इसे परचेज जरूर करें, क्योंकि इससे आपके drill वाले सारे काम हो जाएंगे। आगे हो सकता है मैं इस पे वीडियो डालूं कि इससे आप जो है दीवार में छेद कैसे कर पाएंगे। इसमें जो है बीट दी होती है, लेकिन वो अभी मैं दिखाता हूँ, वो उतने सही नहीं होते हैं, वो जो है मिस कर जाते हैं। लेकिन ये ड्रिलिंग के लिए लकड़ी वगैरह में, आपको एल्युमिनियम वगैरह में drill करना है तो आपके लिए बेटर है। हल्के काम के लिए अगर आपको थोड़ा बहुत एक दो बार, दस बार, मतलब महीने में एक दो बार आपको काम करना है तो इसके लिए सही है। देखिए नो लोड स्पीड अट्ठाईस सौ आर पी एम यहाँ पे दिखा। आप वीडियो को पॉज करके साढ़े छः सौ वाट का मशीन है, तेरह एम एम की है। तो आप वीडियो को पॉज करके इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस वगैरह देख सकते हैं।
चलिए अभी हम इसको ओपन कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, अभी हम दिखाते हैं, इसमें बहुत सारे टूल किट्स आपको मिल जाते हैं। इसके साथ आपको छः महीने की जो है गारंटी भी मिल जाती है। देखिए इसको हमने ओपन कर लिया, इसको भी हमने काफ़ी टाइम से यूज किया है, तो ये काफ़ी बेटर जो है। देखिए यहाँ पे हमारा एक drill machine है, अभी इसके और ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं अभी दिखाता हूँ आप लोग को। ये है हमारी drill machine, इसको मैंने इसीलिए लिया है था कि ये जो है चलता है तो ऑटोमेटिकली कस देता है इसको। ये अनबॉक्सिंग का वीडियो भी मैं जल्दी अपलोड करने वाला हूँ, तो आपको ये सारी चीज़ें करके भी दिखाई जाएंगी कि कैसे इसको ऑपरेट करते हैं, कैसे चलाते हैं एक सेपरेट वीडियो में, ताकि बहुत सारी चीज़ें कवर हो पाएँ। मुझे एक ही वीडियो में इन तीनों जो है मशीन्स को कवर करना था, तो वीडियो थोड़ी लंबी ना हो जाए इसलिए मैं बहुत सारी चीज़ें इसमें बता नहीं रहा हूँ। ये देखिए इसके साथ आपको एक hammer भी मिल जाता है जो काफ़ी अच्छा, ऐसे कांटे भी उखाड़ सकते हैं आप, ठोक ठाक भी सकते हैं। और एक एडजस्टेबल रिंच भी मिल जाता है। ये देखिए यहाँ पे आपको तीन, तीन मीटर का जो है आपको मीटर टेप, इंच टेप मिल जाता है, एक पिलास भी मिल जाता है और कई सारी चीज़ें मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ये देखिए इसमें बहुत कई सारे बहुत सारे बीट्स मिल जाती हैं। यहाँ पे एक आपको एडजस्टेबल पेचकस मिल जाएगा जिसमें आप सारी चीज़ों को लगा के जो है ऑपरेट कर सकते हैं। एक आपको कैंची मिल जाती है और आपको लेवल टेप मिल जाता है। लेवल टेप के साथ साथ आप लोग को एक टेस्टर भी मिल जाता है। इसमें काफ़ी सारी एक एडजस्टेबल रिंच मिल जाती है जो कहीं भी आप यूज कर सकते हैं। इसका और भी डिटेलिंग आगे वीडियोज में हम करते रहेंगे, इस पे कुछ काम करेंगे तो भी आप लोग को दिखाएंगे। अगर आपको छोटा मोटा drill करना है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये लकड़ी में drill करने के लिए बहुत अच्छा है। देखिए इसके लकड़ी के जो बीट दिए हुए हैं, ये जो है ये लकड़ी के बीट हो गए, ये लोहे के बीट हो गए और ये जो है आपके दीवार वाले बीट हो गए। देखिए हमने इसको काफ़ी यूज नहीं किया है क्योंकि दीवार में drill करना थोड़ा इससे आसान सही नहीं रहता है, मशीन आपकी ख़राब भी हो सकती है। आपको नॉर्मल drill के लिए, छोटे मोटे drill के लिए सही है। मैं आगे इससे दीवार में कैसे drill करेंगे जो हो जाए अच्छे से, क्योंकि मैंने अभी तक काफ़ी इसको यूज किया है, दीवार में भी drill करके अभी तक इसमें कोई दिक्कत नहीं आई।
इसलिए मैं आप लोग को सजेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग आपके पास ये सारी टूल किट्स नहीं है तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। आपके पास इतनी सारी टूल किट्स के साथ साथ जो है एक आपको drill drill machine plus drill machine आपको मिल जाएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह की काम की वीडियो आने से आते ही आपके पास नोटिफिकेशन जरूर पहुंच जाए। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पैसा थोड़ी लगता है, पैसा तो आप इसे खरीदेंगे तब लगेगा ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद and thanks for watching video.